नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, हाल ही में एक ऐसी रिपोर्ट आई है जिसने सभी को चौंका दिया है, खासकर कि चीन को, क्योंकि भारत यहाँ पर Project-18 नाम से एक नया हथियार तैयार कर रहा है। और इस हथियार की खासियत यह है कि इसे दुनिया की तीन सबसे खूंखार टेक्नोलॉजियों को मिक्स करके फिर इसे तैयार किया जा रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा मैसिव ये वेपन है। और भारत की तैयारी यह है कि इसे बनाकर चीनी नौसेना को पूरी तरीके से न्यूट्रलाइज कर दिया जाए, क्योंकि इस तरीके का वेपन चीन आज की तारीख में बनाना तो छोड़िए, सोच भी नहीं रहा है। उल्टा चीन की नौसेना के अगर आप 70 से 75 फीसदी तक जो शिप्स देखेंगे, डिस्ट्रॉयर हैं, इसमें एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, वो सारे के सारे कम से कम 20 से भी ज़्यादा साल पुराने हैं। तो इन सभी को अकेले ये भारत का हथियार बड़ी इजीली युद्ध के समय हैंडल कर जाएगा और इसीलिए भारत इस पर पूरा ध्यान लगाए हुए है। तो चलिए बिना समय का वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं इस Project-18 के बारे में। दोस्तों, जिस हथियार के बारे में आपको बताने जा रहा हूं, ये भारतीय नौसैनिक इतिहास का सबसे एडवांस और सबसे बड़ा प्रोजेक्ट माना जा रहा है। भारत ने लक्ष्य ये रखा है कि आने वाले पांच साल के अंदर इसे पूरी तरीके से बनाकर तैयार कर लिया जाए और ये होगा भारत का पहला नेक्स्ट जनरेशन नेवल डिस्ट्रॉयर। जी हाँ, यानी कि नेक्स्ट जनरेशन विध्वंसक ये भारत का होने जा रहा है। और बताया जा रहा है कि इसमें तीन बहुत ही खास टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा जो इसे पूरी तरीके से नेक्स्ट जनरेशन बना देगी। सबसे पहले तो ये कि इसमें इस्तेमाल की जाएगी ब्रह्मोस हाइपरसोनिक मिसाइल, जिसे ब्रह्मोस टू के भी नाम से जाना जाता है। बताया जा रहा है कि 2026 तक ब्रह्मोस टू पूरी तरीके से तैयार हो जाएगी और इसका इस्तेमाल किया जाएगा इस नेक्स्ट जनरेशन डिस्ट्रॉयर में। दूसरी खास चीज़ ये होगी कि डिफेंस के लिए इस डिस्ट्रॉयर में लगाए जाएंगे लेजर वेपन। जी हाँ, यानी दुश्मन के जो ड्रोन्स होते हैं, दुश्मन के लड़ाकू विमान हैं या कोई भी एरियल टारगेट है, उसे तबाह करने के लिए इस डिस्ट्रॉयर के अंदर इंटीग्रेट किए जाएंगे हाई एनर्जी लेजर वेपन का। लेकिन एक और जो सबसे खास टेक्नोलॉजी इसमें इंटीग्रेट की जा रही है, जो दुश्मन की नौसेना को तबाह करने के लिए स्पेशल इसमें लगाई जा रही है, वो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेलगन। जी हाँ, दरअसल ये एक बहुत ही खास तरह का वेपन है। इसकी शेप कुछ कुछ तोप जैसी होती है, लेकिन तोप से कहीं ज़्यादा ये एडवांस होती है, कहीं ज़्यादा लीथल होती है। इसके अंदर एक प्रोजेक्टाइल का यूज़ किया जाता है जो गोले की तरह काम करता है, लेकिन उसमें विस्फोटक नहीं होता। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेलगन होती है उस प्रोजेक्टाइल को बहुत ही ज़्यादा हाई वेलोसिटी के साथ फायर करती है। इतनी ज़्यादा वेलोसिटी और स्पीड होती है, इसका अंदाजा इस चीज़ से लगाइए कि अगर कोई शिप, चाहे वो कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, इसकी रेंज में आ जाए और इसने प्रोजेक्टाइल फायर कर दिया तो वो उस शिप के आर पार निकल जाएगा। इतनी ज़्यादा हाई स्पीड, हाई वेलोसिटी इसमें इस्तेमाल की जाती है और इसीलिए इसे नेक्स्ट जनरेशन माना जाता है। इसे रोका नहीं जा सकता। अगर दुश्मन इस प्रोजेक्टाइल को रोकने के लिए मिसाइल भी छोड़ता है तो उसे भी चीर के ये शिप पर ही जाकर लगेगी और इसीलिए इसे इतना ज़्यादा विध्वंसक माना जाता है। और भारत इसमें अपनी जो तीनों प्राइम टेक्नोलॉजी है, रेलगन, हाइपरसोनिक मिसाइल और इसके अलावा लेजर वेपन, तीनों को इंटीग्रेट करेगा, जो इसे दुनिया का सबसे विध्वंसक नेवल डिस्ट्रॉयर बना देगा। और चीन इसीलिए बहुत ही ज़्यादा नर्वस है आज की तारीख में। क्यों? उसे पता है कि एक बार ये बन गया तो इसे रोक पाना या मार गिराना असंभव होगा। क्यों? क्योंकि अगर उसने मिसाइल फायर की तो हमारे इस पर लगे हुए हैं लेजर वेपन, इसकी तरफ उसने नौसेना भेजी तो इसमें लगी हुई है रेलगन। और इतना ही नहीं, अगर उसने भारत पर किसी और तरीके से हमला किया, भारत जवाबी कार्रवाई करेगा इसमें लगी हुई ब्रह्मोस मिसाइल से। तो ऐसे में ये एक बहुत ही अल्टीमेट वेपन होने वाला है और फिलहाल इसे नाम दिया गया है Project-18 और भारत इसको लेकर काफ़ी सीरियस है, काफ़ी ज़्यादा पैसा भी खर्चा किया जा रहा है ताकि इस वेपन को जल्द ही तैयार कर लिया जाए। हालांकि आपका इस पर क्या रिएक्शन है कमेंट करके जरूर बताएगा, साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिलहाल में इतना ही। Thank you for watching video.